Hello viewers, मैं श्वेता, स्वागत है आपका Silai Junction पे। मेरे घर पे कुछ दिन पहले ही मैंने अपना जो Sofa था उसको रिन्यू करवाया है, तो उसके अंदर से ये ओल्ड कुशन निकले हैं। तो अब मेरे को इन ओल्ड कुशन को Reuse करना है। तो इसको मैं Reuse करने के लिए जो मेरी चेयर्स है उसके नाप से मैं कुशन कट करूँगी। तो उसके लिए अपने को क्या करना है, सबसे पहले चेयर का नाप लेना है। तो सत्रह इंच लंबा और सत्रह इंच चौड़ा मेरे को ये कुशन कट कर लेना है। आप चाहो तो गोल भी कट कर सकते हो और आप चाहो तो चौकोर भी कट कर सकते हो, या आपके मन में और कोई डिज़ाइन है तो आप वो भी कट कर सकते हो। अभी मैं चौकोर कट कर रही हूँ। तो उसके लिए कुशन को आपको देखना है। मेरे पास ये बहुत पुराना कुशन था, तो इसके अंदर साइड से ये जो था एक्सेस था, मतलब अपने आप निकल रहा था। मैंने थोड़ी सी मेहनत करके इसके अंदर ये जो साइड साइड का था वो निकाल दिया है। अब जहाँ जहाँ अच्छा है वहाँ वहाँ मैं निशान लगा लूँगी। सत्रह इंच लंबा और सत्रह इंच चौड़ा, और अपने को वो पीस कट कर लेना है। कट करने में थोड़ी परेशानी आएगी, आप चाहो तो किसी चाकू वगैरह से या आरी आती है उससे भी कट कर सकते हो। मैंने कैंची से ही कट करा है। अब अपने को पुराना फैब्रिक लेना है, क्योंकि ये ओल्ड कुशन है। ओल्ड कुशन के अंदर इतनी मजबूती नहीं रही है, ये बहुत सारी जगह से गल गया है। तो ये जितनी जगह गली हुई थी वो मैंने निकाल तो दी है, लेकिन उसके बावजूद भी कुछ एक जगह है जहाँ से हो सकता है ये फ्यूचर में सही नहीं रहे, और फ्यूचर में जब अपन इसके ऊपर खोल बनाएंगे वो हो सकता है अपन जब खोले तो इसके अंदर से ये सब निकले करे बारीक बारीक इसके रुएँ। तो उसके लिए जो ओल्ड फैब्रिक है मैं वो यूज़ कर रही हूँ, और इसके बराबर कट करके और मैं सुई और धागे से अच्छे से इसको सिल दूँगी। डबल फोल्ड के अंदर मैंने कपड़े को बिछा दिया है और कुशन को ऊपर रख दिया है। अब अपने को सब तरफ से एक एक इंच एक्स्ट्रा निशान लगा लेना है, क्योंकि ये कुशन है थोड़ा सा ऊपर की तरफ है, तो इसलिए अपन ने एक एक इंच एक्स्ट्रा निशान लगाया है। और अब मैं इसको पूरा अच्छे से कट कर लूँगी। कट करने के बाद अपने को इसे एक खोली की तरह सिल देना है, यानी अपने को तीनों साइड में अपन स्टिचिंग लगा लेंगे, सिर्फ एक साइड अपने को स्टिचिंग नहीं लगानी है। तीनों तरफ सिलने के बाद अपने को इसको इस तरीके से उल्टा मतलब फ्लिप करना है, और फ्लिप करते हुए ही अपने को ये जो अपन ने जो कुशन है इसके अंदर अपने को इसे अंदर डालना है इस तरीके से। अपने को सुई और धागा लेना है और चार वरते अपने को धागा सुई में पिरो लेना है। उसके बाद अपने को कुशन को इस तरीके से फोल्ड करना है कि एकदम से पैक हो जाए। बाद में अपने को इस कुशन के ऊपर एक कवर बनाएंगे, लेकिन इसको अपने को बार-बार नहीं खोलना है। तो उसके लिए अपने को कपड़े को इस तरीके से फोल्ड करते हुए और अपने को टाका लगाते जाना है। नीचे कुशन के अंदर टाका नहीं आना चाहिए, और इफ़ अगर थोड़ा सा आ भी जाता है तो कोई दिक्कत नहीं है। इसको अपने को अच्छे से फोल्ड करते हुए पूरा स्टिच कर लेना है हाथ से, मतलब हाथ सुई और धागे से करना पड़ेगा।
अभी अपना Kushan बन के रेडी हो गया है। इसके बाद मैंने एक कॉटन का फैब्रिक लिया है। आप चाहो तो अपने मनपसंद का कोई सा भी फैब्रिक यूज़ कर सकते हो। अब मैं इसको बिल्कुल सीधा बिछाऊंगी और उसके ऊपर जो अपन ने वो Kushan बनाया है वो रख देंगे। तो एक पीस तो अपने को, ये सिंगल फैब्रिक है, और एक पीस अपने को बिल्कुल इसके बराबर एक थोड़ा थोड़ा दूरी पे अपने को हाफ हाफ इंच छोड़ते हुए इसके ऊपर निशान लगा लेंगे और कट कर लेंगे। उस एक पीस अपन ने कट कर लिया। अब सेकंड पीस को भी अपने को सेम इसके ऊपर इस तरीके से लगाना है और चौड़ाई में तो अपन इसको बिल्कुल एज इट इज़ काटेंगे, लेकिन लंबाई में अपने को पाँच या छः इंच एक्स्ट्रा ले लेना है और उसके बाद अपन इसको कट कर लेंगे। कट करने के बाद देखिए मैंने इस साइड से पाँच इंच एक्स्ट्रा लिया, आप चाहो तो ज़्यादा भी ले सकते हो। उसके बाद जो अपना पहला वाला पीस था उसको तो अपने को एज इट इज़ रखना है और जो ये सेकंड वाला पीस है इसको अपने को इस तरफ से हाफ करना है, लंबाई की तरफ से अपने को हाफ करके और इसके जस्ट सेंटर में अपने को एक कट लगा देना है। अब ये जो दोनों पीस है इनको अपने को लेना है और चौड़ाई की तरफ, मतलब जिधर अपन ने लंबाई में काटा था उस तरफ से नहीं, चौड़ाई की तरफ से अपने को इस तरीके से फोल्ड करते हुए अपने को दोनों को स्टिच कर लेना है। इन दोनों को मैंने इस तरफ से अच्छे से स्टिच कर दिया है। उसके बाद अपने को अपना ये जो एक और फैब्रिक है वो लेना है और इसको अपने को सीधा अपनी तरफ रखना है, मतलब ये उल्टा अंदर की तरफ रहेगा। उसके बाद ऊपर की तरफ अपने को ये दोनों फैब्रिक को उल्टे लगाने हैं, यानी कि जब अपन इसको फ्लिप करेंगे तो ये दोनों तरफ से सीधे आ जाने चाहिए। उसके बाद अपने को इसको अच्छे से बिछा लेना है, सब तरफ से अपने को पिनअप कर देना है। पिनअप करने से अपने को स्टिचिंग में ईजी रहेगा। उसके बाद अपने को Kushan लगा के देखना है और फिर इसके चारों तरफ अपने को अच्छे से स्टिच कर लेना है। ये देखिए मैंने अच्छे से स्टिच कर लिया है। अब अपने को इसे फ्लिप कर देना है। जब आप इसे फ्लिप करोगे तो आपको ये ध्यान रखना है कि इसके जो चारों कोने हैं वो अच्छे से बाहर निकल जाने चाहिए। ये देखिए ये मैंने अच्छे से इसको फ्लिप करके बाहर निकाल दिया है। अब अपने को इसके अंदर Kushan इंसर्ट करना है। तो अपना ये चोकर Kushan बनके रेडी हो गया है। सेम इसी प्रोसेस से मैंने राउंड Kushan भी रेडी करा है। तो ये देखिए ये दोनों इतने सुंदर लग रहे हैं और चेयर पे बहुत अच्छे लगते हैं। ये देखिए इस तरीके से मैंने इन दोनों cushions को रेडी कर लिया है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो इसे like, share and subscribe. Thanks for watching.